Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of law of torts which is mentioned in our case mat. Case का नाम है ड्यूलियू वर्सेस वाइट। ये 1901 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से नर्वस शॉक पे बेस्ड है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं।
इस केस में डिफेंडेंट का जो सर्वेंट होता है वो नेग्लिजेंटली घोड़ा गाड़ी को एक पब्लिक हाउस में घुसा देता है। प्लेंटिव जो होती है वो एक प्रेग्नेंट वोमेन होती है जो उसी घर के पीछे खड़ी रहती है और जब ये सिनेरियो होता है तो इस वजह से प्लेंटिव जो प्रेग्नेंट लेडी है वो नर्वस शॉक से सफ़र कर जाती है और बहुत भयंकर बीमार पड़ जाती है, जिसकी वजह से वो एक प्री मैच्योर बर्थ दे देती है अपने बच्चे को। और इस प्री मैच्योर बर्थ की वजह से जो बच्चा पैदा होता है वो थोड़ा सा अकल से कमज़ोर पैदा हो जाता है। तो जो प्लेंटिव होती है प्रेग्नेंट लेडी वो डिफेंडेंट के अगेंस्ट में कंपनसेशन सूट फाइल कर देती है। जब मामला कोर्ट जाता है तो कोर्ट डिफेंडेंट को लायबल मानती है और कहती है कि ये जो प्री मैच्योर बेबी का बर्थ हुआ है उस बर्थ की वजह से लेडी को फिज़िकल पेन भी हुआ है, क्योंकि अगर प्री मैच्योर बेबी का बर्थ नहीं होता तो जो प्रेग्नेंट लेडी थी उसकी नॉर्मल डिलीवरी होती है, लेकिन प्री मैच्योर बर्थ की वजह से जो लेडी है वो फिज़िकल पेन से भी गुजरी है और उसने जिस बच्चे को जन्म दिया वो भी अकल से कमज़ोर पैदा हुआ। ऐसा सब इसलिए हुआ है क्योंकि ये जो प्रेग्नेंट लेडी थी वो नर्वस शॉक से सफ़र कर रही थी और नर्वस शॉक का जो रीज़न था वो डिफेंडेंट का सर्वेंट था जो नेग्लिजेंटली घोड़ा गाड़ी को दौड़ा रहा था। इसलिए फाइनली कोर्ट जो है डिफेंडेंट को उसके सर्वेंट के नेग्लिजेंटली बिहेवियर के लिए लायबल मानती है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो WhatsApp नंबर दिया गया है कमेंट बॉक्स में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप मैसेज करके Pdf अवेल कर सकते हैं। Thank you so much.